गुद्मॉनिंग चिल्डर्ड विसे सिंधी लिट्रेचर और थर्डर साइट में कैप्टर फोर जीव जगध का आधार ब्रेच तो आज विद्धी लिट्रेचर में हम लोग एक लेख पढ़ेंगे यह लेख पार्यवरत पर आधारित है व्रिचों पर आधारित है इस लेख म में हम व्रिजों के महत्वपूल तत्यों के बारे में जानेंगे आज हमारे लिए व्रिच कितनी आवश्यक है कुछ साल पहले हम व्रिचों को अंधर दू काटा करते थे और हमें नहीं पता होता था कि इसका क्या दूस्परिणाम हमारे साथ हो सकता है प्रतु आज मनुस्य इससे होने वाली दूस्परिणामों से परिशित हो चुके हैं और आज की तरह से व्रिच्छा रोपन किया जा रहा है तो आएए आज हम लोग इस लेंग में जानेंगे व्रिच हमारे लिए क्यों और किस लिया आवश्यक है चेप्टर फोर जिव जगत का अधार व्रिच अध्याई चार जिव जगत का अधार व्रिच परियवरन परियवरन सब्द का अर्थ है परी जोड आवरन अथात हमारे चारों और का आवरन इसमें हवा पानी भूमी नदी परवत व्रिच आदी सभी आते है हमारे जीवन में परियवरन का पहुत महत्व है क्योंकि सभी जीव जन्तु जीवित रहने के लिए परियवरन पर आश्रित है अगर आज परियवरन नहीं होता तो सायद आज एक भी जीव जन्तु या मनुष्य जाती जीवित नहीं रह पाता आज जो हम जीवित है वो परियवरन की वज़ा से हैं बच्चो यदि हमारे आस पास और सारी प्रित्वी पर ये पेड़ पौधे और चारों और फैली हर्याली ना हो तो जानते हो क्या होगा तब एक भी जीव जन्तु प्रित्वी पर जीवित नहीं बच सकेगा यही कारण है कि वनस्पती जगत का विकास प्रानी जगत से पूर हुआ है मतलब पहले हुआ है आदी मानों व्रिजों के नीचे रहता था पहले जमाना में मनुष्य आदी मानों हुआ करते थे आदी मानों व्रिजों के नीचे रहता था वनों की छाल तथा पत्तों के वस्त्र बना कर पहनता था तथा व्रिजों से प्राप्त फूल फल आदी खाकर पेट भरता था तो जब मनुष्य से पहले जमाने में जब आदी मानों थे तब उनके पास रहने के लिए कोई घर नहीं था वे व्रिजों की नीचे रहा करते थे पेड़ों की गुफाओं में रहा करते थे और वनों में पेड़ की छाल और पत्तों के वस्त्र बना कर पहना करते थे तथा व्रिजों से फल फूल तोड़ कर खाया करते थे और अपना पेड़ भरा करते थे इस प्रकार रोटी, कपड़ा और मकान आदी अपने जीवन की मुल भूत अवशक्ताओं की पूर्ती वह व्रिजों से ही करता था आग का आविस्कार मानों के विकास का पहला चरन था जब आदी मानों का जब जमाना था तब आग का आविस्कार हुआ था और मनुश्य का सबसे पहला अविस्कार आग ही था तब से लेकर आज तक मानों ने अपने विकास के कई चरनों को प्राप्त किया है लेकिन उसके विकास में व्रिजों के योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता व्रिज का एक व्रिज का जिवित रूप हो या सुखा हुआ वा सभी रूपों में प्राणियों के लिए पहुत उप्योगी है व्रिज सुखा हो या जिवित हो दोनों रूपों में व्रिज हम मनुश्यों के लिए लाबकारी होते हैं व्रिज अगर जिवित है और हरे भरे हैं तो वे हमें फल फूल देकर हमें लाब पहुचाते हैं और अगर पेड़ सुख गए हैं तो भी वे हमें जलावन के रूप में लकड़ी देकर और फरनीचर के लिए लकड़ी देकर हमें लाब पहुचाते हैं व्रिज की जड़ तना, पत्ते, फूल, फल और बीच से निकलने वाले तेल आदी उद्योगों की द्रिश्टी से भी महत्वपूर्ण है व्रिज धर्ती को हरा भरा रखने के साथ साथ धर्ती के तापमान को संतूलित रखते हैं वायू को सुध करते हैं और हमें प्रान वायू प्रदान करते हैं प्रान वायू का अर्थ है ऑक्सिजन जो हम लोग नाक के द्वारा सांस लेते हैं जीवित रहने के लिए बहुत से व्रीच जैसे नीम, आवला, तुलसी, पलास, असोक, आदी आउसद्यों के भंडार भी है ये सभी जो पौधे हैं पेड़ पौधे हैं इन सबसे बहुत तरह तरह की दवाईयां भी बनाई जाती है वर्तमान में सबसे अधिक प्रचलित आयूर्वेट, चिकित्सा व्रीचों पर ही निर्भर है यही कारण है कि भारत में व्रीचों की पूजा की जाती है व्रीच लगाना, पुन्य और काटना, पाप माना जाता है धर्म की दृष्टी से बरगद, तुलसी, आदी कई व्रीचों को देवताओं का निवास अस्थान माना गया है विज्ञान की दृष्टी से पानी की हमारी आवशक्ता को पूरा करने में भी व्रीच बड़े सहायक है जहां व्रीच अधिक होते हैं, वहां वर्षा अधिक होती है पेड़ों की जड़ों द्वारा बर्षाद का पानी जमीन के अंदर पहुँच जाता है इससे जमीन में खेती के लिए आवशक नमी बनी रहती है कुओं के पानी का जलस्तर भी ठीक रहता है मनुष्य को भोजन सदेव व्रीचों से ही मिलता रहा है जब मनुष्य खेती करना नहीं जानता था तब वह इनके फल फुल खाकर ही जीवित रहता था आज भी सेव, संत्रा, अंगूर, लीची, आदी, स्वादिस्थ और पोसक फल हमें व्रीचों से ही मिलते हैं माकान बनाने के लिए उप्योगी लकडी भी प्राप्त होती है खेती के लिए आवजार भी इनहीं लकडियों से बनते हैं हमें खिर्कियों, दर्वाजों और अन्य घरेलू वस्तूँ एव फरनिचर जैसे मेच, कुर्सी, पलंग, चर्पाई, आदी के लिए लकडी की आवशकता पड़ती है या लकडी हमें व्रीचों से ही मिल सकती है पहले हमारे देश में बहुत बड़े बड़े वन थे पहाडी हो या मैदानी छेत्र कहीं भी पेडों की कमी नहीं थी लेकिन आज इस्तिती ऐसी नहीं है हमने बस अपना लाब देखा भविस्य की कोई चिंता नहीं की उद्योग धंदों और घरेलू उप्यों के लिए हम वनों को अंधा धून काट डालते हैं इसका परिनाम बहुत बुरा होता है वर्सा से मिट्टी के कटाव को रोकने वाली पेडों की जड़े समाप्त हो जाती है जिससे जमीन कटती जाती है और उपजाव मिटी पानी के साथ नदियों में बह जाती है प्रतिवर्ष देश के विभिन भागों में जो विनाशकारी बाढ़ आती है वा बहुत कुछ इन व्रिज्जों की अंदर धून कटाई का ही परिनाम है आज आवशक्ता इस बात की है कि लोग एक पेड़ काटे तो उसके अस्थान पर चार पेड़ लगाएं और उन्हें सुरक्षित रखा जाए तभी प्रकृति की यह अमुल्य नीधी पिढ़ी दर पिढ़ी मनुष्य के लिए उप्योगी बनी रह सकती है आज यह बहुत बड़ी प्रसंता की बात है कि मनुष्य व्रिज्जों को काटने से होने वाली हान्यों से भी परिचीत हो चुके है व्रिज्जों की कमी को पूरा करने के लिए खाली भूमी में व्रिज्जा रोपन का कार्यक्रम भी चलाया जा रहा है प्रिट्वी पौधे बड़े होकर विशाल व्रिज्ज बनेंगे इसके साथ इनसे हमें सितल छाया और फूल फल भी मिलेंगे विज जब तक जीवित है हरा भरा है तब तक तो उप्योगी है ही जब विज हो जाता है तो उसके बाद भी काम आता है इसलिए प्रकृति के इस अमुल्य उपहार की हमें सुरक्षा करनी चाहिए और नए नए पौधों का रोपन करते रहना चाहिए जिससे कल वे फलदार विज बनकर हमारी रक्षा कर सके तो यह की एक छोटी सी लेख इस लेख को पढ़कर आप लोग समझ गया हमें कि परियावरण हम मनुष्यों के लिए और पसुपक्ष्यों के लिए कितनी आवश्चत है इस परियावरण को स्वच और सुंदर बनाई रखने के लिए हमें आवश्चता से अधिक व्रिज लगाने होंगे और व्रिजों की रखवाली करने होती अब इस पार्च से समंधिक कुछ प्रश्ट और प्रश्णों के उत्तर आपको पीडियेप में मिलेगा आप लोग उ कोपी में लिखिए और उसे याद कीजिए थैंक्यों चिल्डन